तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग urdu grammar के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, जो कि सिर्फ इंपॉर्टेंट ही नहीं है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मतलब वीवीआई। किस तरह से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस होगा, प्लस 100% कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक बात को ध्यान से समझिएगा, हर एक पॉइंट को, ताकि टॉपिक्स बेहतर तरीके से समझ में आए, कॉन्सेप्ट 100% क्लियर हो जाए और डाउट तो 1% भी ना बचे, ठीक है। और जब भी, भी आप लोग एग्जाम में जिस तरह से भी घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछें, आप लोग 100% करेक्ट टिक करके आए, ठीक है। So now without any delay let's go to start. और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर वगैरह ज़रूर कर दें। देखिए जितना ज़्यादा हो सके आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चाहता हूँ शेयर कर दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और प्लस आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो लाइक का बटन दबाना बनता तो है, आप लोग लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। और साथ साथ में अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लेना है, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे, मतलब मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता दी कि काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है, काफ़ी नॉलेज आप लोगों को आज के इस वीडियो से मिलने वाला है। तो चलिए समझते हैं urdu qawaid यानी कि urdu grammar का। आप समझिए कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और क्वेश्चन बहुत बार आप लोग के एग्जाम में पूछा भी जा चुका है और इनफैक्ट हो सकता है कि इस बार पूछे। तो हर एक पॉइंट को, हर एक टॉपिक को इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को पढ़ा रही हूँ। देखिए सबसे पहला तो पहली बात तो आप लोग जानते हैं कि ज़बर, ज़बर किसे कहते हैं? ज़बर हर्फ के ऊपर लगता है, जैसे कि अलिफ़ के ऊपर ज़बर लगा दिए तो ये अ पढ़ा जाता है, अलिफ़ के नीचे और ज़ेर जानते हैं, अलिफ़ के नीचे ज़ेर लगा दिए तो ये क्या पढ़ा जाता है, ई पढ़ा जाता है। जो भी हो, ज़बर ज़ेर pesh वगैरह तो आप लोग जानते हैं, ठीक है, इतना तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है, देखिए चाहे टेंथ हो ट्वेल्थ हो, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और किस तरह से पूछा जाता है जरा यहाँ पर समझिए। क्वेश्चन पूछता है कि ज़बर को और किस नाम से जाना जाता है या फिर ज़बर किसे कहते हैं। ऑप्शन में बहुत सारा ऑप्शन दिया रहेगा और करेक्ट जो सही आंसर होगा ना वो होगा fatah या फिर नसब। देखिए ज़बर को fatah या फिर नसब कहते हैं, याद रखिएगा। अलिफ के ऊपर ये इस तरह ज़बर लगाया जाता है ना, किसी भी हर्फ के ऊपर ऊपर ज़बर लगता है, याद रखिएगा ऊपर ज़बर लगता है। अलिफ के ऊपर ज़बर लगा दिए तो अ पढ़ा जाता है, बे के ऊपर ज़बर लगा दिए तो ब पढ़ा जाता है। तो जिसको आप लोग ये ज़बर पढ़ रहे थे ना, इस लकीर को जो आप ज़बर पढ़ रहे थे, इस ज़बर को और किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा इस ज़बर को fatah भी कहते हैं, यानी कि इसको fatah के नाम से भी जाना जाता है और इसी ज़बर को हम लोग नसब भी कहते हैं, याद रखिएगा। तो ऑप्शन में अगर fatah दिखाई दे तो fatah टिक कर देना है, नसब दिखाई दे तो नसब टिक कर देना है। तो ज़बर को और किस नाम से जानते हैं हम लोग, fatah या फिर नसब के नाम से जानते हैं। एक और पॉइंट, एक और बात याद रखिएगा, ज़बर या फिर fatah या फिर नसब, जो भी आपको बोल, जो भी आप बोलना चाहते हैं वो बोल सकते हैं। अगर fatah बोलते हैं तो भी कोई गलत नहीं है। आप चाहे तो ज़बर बोलिए, आप चाहे तो fatah बोलिए, आप चाहे नसब बोलिए, आपके ऊपर निर्भर करता है आप क्या कह रहे हैं, तीनों सही है, ठीक है। अब यहाँ पर याद रखिएगा, ज़बर जिस हर्फ, जिस जिस अक्षर के ऊपर लगता है ना, उस अक्षर को कहा जाता है मफ्तूह। याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए अलिफ के ऊपर अगर ज़बर यानी कि fatah लगा है तो ये तो ज़बर है, इसको fatah कहेंगे या फिर नसब कहेंगे, जो भी आप बोलना चाहते हैं बोलिए इन तीनों नाम में से। लेकिन ये ज़बर, ये fatah किस हर्फ के ऊपर लगा है, तो अलिफ के ऊपर लगा है ना, अलिफ के ऊपर ज़बर लगा है, तो इस अलिफ को क्या बोलेंगे, मफ्तूह कहेंगे। यानी कि ज़बर जिस हर्फ के ऊपर लगता है उस हर्फ, उस अक्षर को कहते हैं मफ्तूह। अगर मैं कलम लिख दी यहाँ पर, ठीक है, कलम लिख दी, तो कलम में काफ के ऊपर ज़बर है ना, तो ज़बर को आप लोग fatah भी बोल सकते हैं, नसब भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ज़बर किस हर्फ के ऊपर लगा है, तो काफ के ऊपर लगा है ना, तो काफ को क्या कहेंगे, काफ को कहेंगे मफ्तूह। तो यहाँ पर क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा आप लोग एग्जाम में, क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में से मफ्तूह कौन है। ऑप्शन में मतलब कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा, कलम में मफ्तूह कौन है, कलम एक लफ्ज़ उठा लिया, कलम में मफ्तूह कौन है। ऑप्शन ए में देगा काफ, बी में देगा मीम, सी में दे देगा अलिफ, डी में दे देगा कोई नहीं। मतलब इतना आप लोगों को पता रहना चाहिए कि जिस अक्षर के ऊपर ज़बर लगता है उस अक्षर को कहते हैं मफ्तूह। और क्वेश्चन किसी भी तरह घुमा फिरा कर पूछे, सही आंसर टिक करना है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया? अगर समझ में आए तो साथ साथ कमेंट में लिख कर भी बताएं कि हाँ समझ में आ रही है चीज़ें, ठीक है। इस तरह हमें पता भी चलेगा कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं अगर समझ में आ रहा है तो। और कोई भी डाउट हो तो भी कमेंट में लिख कर आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक तो क्लियर हो गया, आगे बढ़िए। ज़ेर आप लोग जानते हैं जो हर्फ के नीचे लगता है, अलिफ के नीचे ज़ेर लगाइए, बे के नीचे ज़ेर लगाइए, ये सब नीचे जो लगता है वो क्या है, ज़ेर, ठीक है। इतना तो आप जानते हैं कि इसको ज़ेर कहते हैं। लेकिन ज़ेर को और दूसरे नाम से भी जाना जाता है, ज़ेर को कसरा भी कहा जाता है और जर भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो क्वेश्चन पूछे कि ज़ेर को क्या कहते हैं, ऑप्शन में दिया रहेगा कसरा या फिर जर, दोनों तो एक साथ देगा नहीं, दोनों में से कोई एक देगा, जो भी दे, कसरा दे या फिर जर दे, उसको टिक कर देना है, ठीक है। तो ज़ेर को और किस नाम से जाना जाता है, कसरा या फिर जर। आप चाहे तो ज़ेर भी बोल सकते हैं, अलिफ के नीचे ज़ेर लगा है, बे के नीचे ज़ेर लगा है, या फिर आप चाहें तो कसरा भी बोल सकते हैं कि अलिफ के नीचे क्या लगा है, कसरा लगा है, बे के नीचे कसरा लगा है, या फिर इसको जर भी आप लोग कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ज़ेर, ज़ेर जिस हर्फ के नीचे लगता है ना, उस हर्फ को कहा जाता है मकसूर। ज़ेर यानी कि कसरा जिस हर्फ, जिस अक्षर के नीचे लगता है उस अक्षर को क्या कहा जाता है, मकसूर कहा जाता है। जिस तरह ज़बर यानी कि fatah जिस हर्फ के ऊपर लगता है उसको मफ्तूह, उसी तरह ज़ेर यानी कि कसरा जिस हर्फ के नीचे लगता है उसको कहते हैं मकसूर। जैसे कि शेर मैं यहाँ पर लिख दी, शेर लिख दी मैं, तो शीन के नीचे क्या है, ज़ेर है, तभी तो शेर पढ़ा जा रहा है ना। तो शीन के नीचे जो ज़ेर है इसको आप लोग कसरा भी कह सकते हैं, इसको आप लोग जर भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपका मन, आप जो चाहे कहें। लेकिन जिस हर्फ के नीचे लगा है, शीन के नीचे ज़ेर लगा है ना, तो शीन ये जो हर्फ है इसको आप लोग क्या कहेंगे, जिस हर्फ के नीचे लगा है इस हर्फ को क्या कहेंगे, इस हर्फ को कहेंगे आप लोग मकसूर। तो याद रखिएगा ज़ेर जिस हर्फ के नीचे लगता है उसको कहते हैं मकसूर। तो यहाँ पर शेर में मकसूर कौन है, तो शीन है, बड़ी शीन, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन अगर आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है तो नो डाउट आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट लगाकर आना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेश, पेश आप लोग जानते हैं ये भी हर्फ के ऊपर लगता है, वो पढ़ा जाता है या फिर ऊ पढ़ा जाता है अगर ऊपर पेश लगता है तो। तो अलिफ के ऊपर ये क्या है, पेश। पेश को याद रखिएगा ज़म्मा भी कहते हैं। पेश का दूसरा नाम क्या है, तो पेश का दूसरा नाम है ज़म्मा, ठीक है। ज़म्मा यानी कि पेश जिस हर्फ के ऊपर लगता है उसको कहते हैं मज़मूम। जैसे कि मैं लिख दी मोर, ठीक है, मोर लिख दी, तो मीम के ऊपर पेश है तभी तो मो पढ़ा जा रहा है ना, तो मीम के ऊपर पेश है। पेश को तो आप लोग ज़म्मा भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप ज़म्मा बोलिए या फिर पेश बोलिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, दोनों कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये पेश जो है किस अक्षर के ऊपर लगा है, किस हर्फ के ऊपर लगा है, तो मीम, मीम के ऊपर लगा है, तो इस मीम को क्या कहेंगे, मीम को कहेंगे मज़मूम, ठीक है। मीम क्या कहलाएगा, मज़मूम कहलाएगा। तो I hope समझ में आ गया होगा कि पेश जिस अक्षर के ऊपर लगता है उसको कहते हैं मज़मूम, नो डाउट। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह है zazam या फिर सुकून। आप लोग जानते हैं zazam किसे कहते हैं। zazam एक तरह से फेविकॉल का काम करता है। zazam इस तरह दाल इस तरह बड़ा लिखा जाता है ना, बस इसी को छोटा कर दीजिए, एकदम स्मॉल साइज, इसी को कहा जाता है zazam. तो अलिफ के ऊपर zazam लगा है यहाँ पर। zazam जिस भी हर्फ के ऊपर लगता है वो हर्फ समझिए कि किसी ना किसी दूसरे हर्फ से कनेक्टेड है, चिपका हुआ है। zazam क्या करता है, फेविकॉल का काम करता है, अपने में चिपका लेता है। जैसे कि देखिए कलम है, यहाँ पर लिख दे रही हूँ मैं, कलम, कलम, काफ से का, लाम से, काफ के ऊपर भी ज़बर है, यानी कि ज़बर को क्या कहेंगे, fatah. तो काफ के ऊपर भी क्या है, fatah है, लाम के ऊपर भी fatah है, लेकिन मीम के ऊपर क्या है, zazam है, क्योंकि मीम जो है ना लाम में जाकर चिपका हुआ है। मीम जो है लाम को अपने आप में चिपका लिया है। फेविकॉल का क्या होता है, क्या काम होता है, फेविकॉल का काम होता है अपने आप में चिपका लेना, ठीक है। उसी तरह zazam का काम होता है किसी दूसरे हर्फ को अपने आप में चिपका लेना। तो मीम के ऊपर क्या लगा है, zazam लगा है, यानी कि मीम जो है ना लाम को अपने आप में चिपका लिया है। कलम, कलम, क ल और ये मीम के ऊपर क्या है, zazam है, तो इसको कलम पढ़ा जाएगा। नहीं तो अगर ये zazam नहीं रहता ना तो क ल म पढ़ा जाता, क ल म, क ल म, क ल म, लेकिन मीम के ऊपर zazam रहने की वजह से कलम पढ़ा जाता है। तो ये जो कलम म जो है चिपकने का काम करता है, क्यों, क्योंकि इसके ऊपर zazam है, ठीक है। तो zazam को आप लोग सुकून भी कहते हैं, इतना तो पता है ना। तो सुकून यानी कि zazam जिस हर्फ के ऊपर लगता है उस हर्फ को कहते हैं मजजूम या फिर मस्कून। तो देखिए मीम के ऊपर क्या है, ये zazam है, ठीक है। तो zazam को तो आप लोग सुकून भी कहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इसको सुकून बोलिए या फिर zazam बोलिए, बात एक है। लेकिन ये zazam, ये सुकून किस हर्फ के ऊपर लगा है? तो मीम के ऊपर लगा है। तो मीम को क्या कहेंगे, इस हर्फ को क्या कहेंगे? याद रखिएगा मजमूम कहेंगे या फिर मस्कून कहेंगे। मजमूम बोलिए या फिर मस्कून बोलिए, बात एक ही है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, tashdeed. tashdeed आप लोग जानते हैं जिस भी हर्फ के ऊपर लगता है उसको दो बार प्रोनाउंस किया जाता है, दो बार पढ़ा जाता है। tashdeed किस तरह से लिखा जाता है? जिस तरह डब्लू लिखा जाता है ना इंग्लिश में, बस इसका साइज छोटा कर दीजिए आप लोग इस तरह, ठीक है, ये हो गया tashdeed. क्या पढ़ा जाता है? tashdeed. जैसे कि मान लीजिए मुझको लिखना है मुसग्गर, मुसग्गर, ठीक है, तो मुसग्गर, ग को दो बार पढ़ा जा रहा है ना, मुसग्गर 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 मुसग्गर, तो ग, गैन तो एक ही है, गैन से ग होता है, गैन तो एक ही है, लेकिन इसको दो बार क्यों पढ़ा जा रहा है? इसलिए दो बार पढ़ा जा रहा है क्योंकि इस गैन के ऊपर tashdeed है और ये जितना भी zabar zer pesh tashdeed वगैरह है ना, ये लिखा नहीं जाता है उर्दू में, बस मन में माना जाता है, तो इसीलिए यहाँ पर लिखा नहीं गया है tashdeed, लेकिन पढ़ा क्या जाता है? मुसग्गर, यानी कि गैन के ऊपर क्या है? tashdeed है, ठीक है। तो गैन के ऊपर तो tashdeed है, इसको आप लोग tashdeed कहते हैं, नो डाउट, इतना तो आप लोगों को पता है, लेकिन tashdeed किस अक्षर, किस हर्फ के ऊपर लगा है? तो गैन के ऊपर लगा है ना, तो गैन को क्या कहेंगे, उस अक्षर को क्या कहेंगे? जिस अक्षर के ऊपर tashdeed लगता है उस अक्षर को कहा जाता है मुशद्दद। याद रखना है, क्या कहते हैं? मुशद्दद, ठीक है। तो मुसग्गर, इसमें गैन के ऊपर tashdeed है तभी इसको दो बार पढ़ा जा रहा है, तो ये तो हो गया tashdeed, लेकिन गैन क्या हो गया? मुशद्दद, क्योंकि गैन के ऊपर लगा है tashdeed. समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, मद, बिल्कुल उसी तरह मद आप लोग जानते हैं, मद इस तरह से लिखा जाता है, क्या बोलते हैं मैथ में इस तरह का सिंबल होता है, उसको, उसका नाम मैं भूल रही हूँ, जो भी हो, मतलब इसका साइज छोटा कर दीजिए, ठीक है। तो इसको बोला जाता है क्या? मद बोला जाता है। और जिस भी मद जो है ना, जिस भी अक्षर के ऊपर लगता है उसको आ प्रोनाउंस किया जाता है। जैसे कि देखिए, अलिफ के ऊपर अगर मद लग गया तो इसको आ पढ़ा जाएगा, बे के ऊपर मद लग गया तो इसको बा पढ़ा जाएगा, ठीक है, खींच कर पढ़ा जाता है, खींच कर। जैसे कि अलिफ के ऊपर मद जुड़कर और इसमें मीम जोड़ दीजिए तो अलिफ के ऊपर मद आ और मीम से मा, आम, ये क्या पढ़ा जाएगा? आम। तो देखिए मद तो आप लोग जानते हैं, लेकिन मद जिस हर्फ के ऊपर लगता है ना, जिस अक्षर के ऊपर लगता है उसको कहते हैं ममदूदा। तो यहाँ पर अलिफ के ऊपर मद लगा है, ठीक है, लेकिन ये इसको तो आप लोग मद कहेंगे, लेकिन जिस अक्षर के ऊपर लगा है यानी कि अलिफ के ऊपर लगा है, तो इसमें बताइए ममदूदा कौन है? ममदूदा है अलिफ, क्योंकि अलिफ के ऊपर मद लगा है, तो जिस अक्षर के ऊपर मद लगता है उसको कहते हैं ममदूदा। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन कहीं से भी पूछे कि कोई भी एक लफ्ज़ उठा सकता है और पूछेगा कि बताइए, इस इसमें से कोई भी पूछ सकता है कि इस लफ्ज़ में मकसूर कौन है। मकसूर देख लेना है कौन से अक्षर के नीचे zer लगा है, उस अक्षर को बोल देना है मकसूर। दर्ज ज़ैल में से मुशद्दद कौन है, क्वेश्चन पूछ सकता है, तो कोई भी एक लफ्ज़ देगा और बोलेगा कि इस लफ्ज़ में मुशद्दद कौन है, तो देख लीजिए मुशद्दद किसे कहते हैं, जिस अक्षर के ऊपर tashdeed लगा हो। तो क्वेश्चन में देख लीजिएगा किस अक्षर के ऊपर tashdeed लगा है, उस अक्ष-, वो हो जाएगा आप लोग का राइट आंसर। तो I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया हो। अब कुछ और पॉइंट्स बचा हुआ है urdu grammar का। वैसे तो urdu grammar का फील्ड बहुत बड़ा है, कभी ख़त्म नहीं होगा पढ़ते पढ़ते, लेकिन फिर भी जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ और कुछ और टॉपिक्स urdu grammar का पढ़ा दे रही हूँ लगे हाथ इसी के साथ। चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए कुछ और टॉपिक्स बचा हुआ था, इसको मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और फटाफट समझ लेते हैं। ज़्यादा हार्ड नहीं है, एकदम आसान है, एकदम हलवा समझिए। अगर समझे, अगर आप इसको टफ, urdu grammar को जो व्यक्ति टफ समझेगा सच में उसको टफ ही लगेगा, और जो व्यक्ति urdu grammar यानी कि urdu qawaid को एकदम आसान समझेगा सच में उसके लिए वो आसान हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको समझ लेते हैं। huroof e manqut, huroof e manqut उस तरह के हर्फ, उस तरह के अक्षर को कहते हैं जिस अक्षर पर नुक्ता हो, यानी कि नुक्ता वाले हुरूफ को huroof e manqut कहते हैं, याद रखिएगा। अब बताइए ज़्यादा टफ है? इतना आसान तो है। तो नुक्ता वाले हुरूफ को कहते हैं हुरूफ मकतूब, huroof, huroof e manqut। फास्ट बोलने की वजह से यही होता है। बे, बे में नुक्ता पाया जाता है ना, देखिए एक नुक्ता है बे, बे में नुक्ता है ना, यानी कि बिंदु है, मतलब जिस हर्फ पर नुक्ता हो उसको कहते हैं huroof e manqut. तो बे में नुक्ता है, पे में नुक्ता है, ते में नुक्ता है, से में नुक्ता है, चे में नुक्ता है, खे में नुक्ता है। अभी बहुत सारा अलिफ से लेकर बड़ी ए तक आप लोग को याद होगा, अलिफ बे पे टे। तो अलिफ से लेकर बड़ी ए तक वैसे हुरूफ, वैसे हर्फ जिन हर्फ के, जिस हर्फ में क्या हो, नुक्ता हो, यानी कि नुक्ता वाले हुरूफ को कहते हैं क्या, huroof e manqut. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर वगैरह वगैरह लिख दी हूँ, यानी वगैरह का मतलब क्या, इत्यादि। बे पे ते से जीम चे खे ज़ाल, ये सब क्या है, बहुत सारे हुरूफ हैं जो कि huroof e manqut कहलाते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। हुरूफ गैर मनकूत यानी कि उस तरह के हुरूफ जिन पर नुक्ता नहीं पाया जाता हो, यानी कि बग़ैर नुक्ता वाले हुरूफ को huroof e manqut कहते हैं। जैसे कि अलिफ पर कहीं नुक्ता दिख रहा है, कहीं बिंदु दिखाई दे रहा है, नहीं ना दिखाई दे रहा है, तो अलिफ हो गया, टे हो गया, हे हो गया, दाल हो गया, डाल हो गया, रे हो गया, बहुत सारे वगैरह वगैरह हर्फ हैं हुरूफ जिन पर नुक्ता नहीं पाया जाता है। तो उस तरह के हुरूफ को क्या कहेंगे, हुरूफ गैर मनकूत, याद रखना है। अब बताइए इतना आसान तो है, इसी को आप लोग टफ समझ लेते हैं। टफ है, कितना आसान है, कितना आसान। चलिए आगे बढ़ते हैं। हुरूफ मुअह्हदा, क्वेश्चन देखिए किस तरह से पूछता है कि दर्ज ज़ैल में से huroof e manqut कौन है। ऑप्शन में बिना मतलब हुरूफ गैर मनकूत दे देगा और एक दे देगा एक ऑप्शन में huroof e manqut, तो टिक करना होगा। कितना आसान है, देख लीजिए, जिस हर्फ में नुक्ता हो उसको huroof e manqut और जिस हर्फ में नुक्ता नहीं हो उसको गैर मनकूत। कितना आसान, ठीक है। हुरूफ मुअह्हदा यानी कि एक नुक्ता वाले हुरूफ को कहते हैं हुरूफ मुअह्हदा।
जिस हर्फ पर क्या हो, सिर्फ एक नुक्ता, एक बिंदु दिखाई दे, उस हर्फ को क्या कहेंगे, उस अक्षर को, उस अक्षर को कहेंगे हुरूफ़ मुअद्दा। जैसे कि बे हो गया, जिम हो गया, खे हो गया, ज़ाल हो गया, ज़े हो गया, इसी तरह बहुत सारे हर्फ हैं, तो उसको क्या कहेंगे, उसको कहेंगे आप लोग हुरूफ़ मुअद्दा, एक नुक्ता वाले हुरूफ़ को। और उसी तरह दो नुक्ता वाले हुरूफ़ को कहते हैं हुरूफ़ मुसन्नात। दो नुक्ता वाले, जिस अक्षर, जिस हर्फ पर दो नुक्ता पाया जाए उस तरह के अक्षर को क्या कहते हैं, हुरूफ़ मुसन्नात। जैसे कि ते हो गया, ते पर दो ठो नुक्ता है ना, उसी तरह काफ पर देखिए दो नुक्ता है, छोटी ये है, बड़ी ये है, इस पर दो दो नुक्ता है, तो इसको कहेंगे हुरूफ़ मुसन्नात, ठीक है। और तीन नुक्ता वाले हुरूफ़ को हुरूफ़ मुसल्लसा कहते हैं। हुरूफ़ मुसल्लसा, तीन तीन नुक्ता वाले हुरूफ़ को, जैसे कि पे में देखिए तीन नुक्ता है, से में देखिए तीन नुक्ता है, चे में देखिए तीन नुक्ता है, ज़े में तीन नुक्ता है, बड़ी शीन में तीन नुक्ता है, तो ये सब क्या कहलाएंगे, ये सभी हर्फ, ये सभी हुरूफ़ हुरूफ़ मुसल्लसा कहलाएंगे, क्योंकि इन पर तीन तीन नुक्ता है, ठीक। आगे बढ़िए, एक है huroof e Fauqani. फ़ौक़ानी मतलब समझिए कि हर्फ के ऊपर नुक्ता, जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो उस हर्फ को कहते हैं हुरूफ़ फ़ौक़ानी। ते के ऊपर नुक्ता है, ते जो है ना इस अक्षर के ऊपर नुक्ता है, तो दो नुक्ता है, दो हो एक हो कितना भी हो तीन भी हो उससे कोई मतलब नहीं है, बस हर्फ के ऊपर होना चाहिए। हर्फ के ऊपर जो नुक्ता रहता है ना तो उस तरह के हर्फ को कहते हैं हुरूफ़ फ़ौक़ानी। ते के ऊपर नुक्ता है, से के ऊपर नुक्ता है, खे के ऊपर नुक्ता है, ज़ाल के ऊपर नुक्ता है, ज़े के ऊपर नुक्ता है, ये ज़े के ऊपर ऊपर नुक्ता है, यानी कि हर्फ के अगर ऊपर नुक्ता पाया जाए तो उसको कहेंगे huroof e Fauqani. अब बस इसी का अपोजिट कर दीजिए huroof e tehtani, मतलब जिस हर्फ के नीचे नुक्ता पाया जाए, तह में, तह में नुक्ता पाया जाए ना, तो उस तरह के हुरूफ़ को कहते हैं हुरूफ़ tehtani. tehtani से याद रखिएगा तह में, हर्फ के तह में यानी कि नीचे पाए जाने वाले नुक्ते को, उस तरह के हर्फ को क्या कहेंगे, हुरूफ़ tehtani. जैसे कि हर्फ के नीचे नुक्ता लिख भी दी हूँ यहाँ पर, बे के क्या है नीचे नुक्ता है, पे के नीचे नुक्ता है, एक हो दो हो उससे मतलब नहीं है, बस हर्फ के नीचे यानी कि तह में होना चाहिए। तो बे के तह में यानी कि नीचे है नुक्ता, पे के नीचे है, जिम के नीचे है, चे के नीचे है, तो नीचे अगर नुक्ता रहे तो उस तरह के हर्फ को कहते हैं huroof e tehtani. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, ज़्यादा टफ तो नहीं है, देखिए कितना आसान है। अब चलिए ज़रा दो मिनट में हम लोग रिवाइज़ कर लेते हैं फटाफट। huroof e manqut, नुक्ता वाले हुरूफ़ को, अब नुक्ता एक हो दो हो तीन हो उससे मतलब नहीं है, बस नुक्ता होना चाहिए, तो huroof e manqut. हुरूफ़ गैर मनकूत बगैर नुक्ता वाले, जिस पर नुक्ता नहीं पाया जाए उस तरह को, उस तरह के हरूफ को क्या कहते हैं, हुरूफ़ गैर मनकूत। हुरूफ़ मुअद्दा एक नुक्ता वाले हुरूफ़ को, हुरूफ़ मुसन्नात दो नुक्ता वाले हुरूफ़ को हुरूफ़ मुसन्नात कहते हैं, हुरूफ़ मुसल्लसा तीन नुक्ता वाले हुरूफ़ को, और huroof e Fauqani हर्फ के ऊपर नुक्ता पाया जाए, अक्षर के ऊपर नुक्ता पाया जाए तो उस तरह के हर्फ को क्या कहते हैं, huroof e Fauqani. और huroof e tehtani यानी कि तह में, हर्फ के तह में यानी कि नीचे नुक्ता पाया जाए तो उस तरह के हर्फ को कहते हैं huroof e tehtani. कितना आसान है, दो मिनट भी नहीं लगा, एक मिनट में रिवाइज हो गया। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, और आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
और हाँ, अभी तक आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें। आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, भाई बहन, छोटे बड़े, टेंथ ट्वेल्थ की तैयारी करने वाले जितने भी स्टूडेंट हैं, चारों तरफ। वैसे तो ये urdu grammar सभी तरह के एग्जाम के लिए है, ज़रूरी नहीं कि टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए ही हो, सभी तरह के एग्जाम के लिए है, ठीक है। तो आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें। शेयर करने में आप लोग बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, दबा कर शेयर करें और साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए तो फटाफट कर दें। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके ही जाएँ। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।